तो देखिए गाइस, आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपको sangri ki sabji. हमारे राजस्थान में इसको sangri ki sabji बोला जाता है और राजस्थान के फेमस सब्जियों में से एक है। तो इस टाइम सर्दियों के मौसम में ही बनाई जाती है। किस तरह से बनाई जाती है, किस तरह से आपको बनानी है कि ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बने, तो पूरा वीडियो देखिएगा गाइस, जब भी आपको समझ में आएगा।
Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvikitchen channel में आप सभी का मोस्ट welcome है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो शेयर करने वाली हूँ, वो भी है रेसिपी का। यदि आपको इस रेसिपी में कोई कंफ्यूजन हो, कुछ पूछना हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं इसका रिप्लाई जरूर दूंगी। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो चलो स्टार्ट करते हैं sangri ki sabji बनाना। तो देखिए गाइस, ये सांगरी है और ये करीबन एक किलो के लगभग है। तो इसकी पूरी की मैं सब्जी बनाने वाली हूँ। तो आपको क्या करना है, पहले तो इसको अच्छे से धो लेना है। तो मैंने तो अच्छे से इसको धो रखी थी ऑलरेडी, और फिर बाद में इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहा, तो मैंने अगले दिन ही धो ली थी। तो अब इसको सीधा मैं काटने वाली हूँ। तो इसको सब्जी को आपको पहले अच्छे से धो लेना है। तो इसका फ्लेवर कैसा होता है, जैसे हम मूली खाते हैं ना, मूली खाते हैं वैसा ही इसका टेस्ट होता है। तो ये हमारे राजस्थान की फेमस सब्जियों में से एक मानी गई है। तो राजस्थान में किस तरह से इस सब्जी को बनाया जाता है, तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप कर करके मत देखिएगा। स्किप कर करके देखोगे ना फिर आपको इतना समझ में नहीं आएगा। तो कई जगह इसे sangri ki sabji भी बोला जाता है, सांगरी बोला जाता है, और कई जगह मोगरी भी बोला जाता है, तो कई नामों से बोला जाता है। तो हम हमारे तरफ तो इसे sangri ki sabji बोलते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है गाइस। तो इसको आपको धोना है, उसके बाद में कट करना है। तो इसको इस तरह से एक साथ ले लेना है। छः से सात के लगभग लंबी लंबी इसकी आती है, जैसे फली के रूप में होती है ये। तो इस तरह से लेके और फिर उनको कट करना है। तो इसका फ्लेवर है बिल्कुल मूली का जैसा ही टेस्ट होता है, लेकिन मूली है जो मोटी साइज़ की होती है और ये हरी हरी सब्जी होती है, जैसे फली होती है ना उस तरीके से ये सब्जी होती है। तो इसको आपको इस तरह से काट लेना है, छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। तो ये मैंने पूरी सब्जी काट ली है। और अब मैं क्या कर रही हूँ, इधर मैंने क्या किया है, एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में मैं डाल दे रही हूँ सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल। तो ये सरसों के तेल में ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और सरसों के तेल को आपको अच्छे से गर्म कर लेना है। अच्छे से गर्म होने के बाद में आपको क्या करना है, इसमें जीरा डाल देना है, जीरा तड़कने देना है। उसके बाद में ही आपको आगे के मसाले डालने हैं। अब इसमें एक पिंच हींग डाल देना है। तो हींग डालोगे तो इससे सब्जी का बहुत ही अच्छा टेस्ट बढ़ जाएगा। और अब इसमें मैं बारीक कट की हुई प्याज ऐड कर दूंगी। तो प्याज को आपको कितना चलाना है ताकि इसका ट्रांसपेरेंट हो जाए, प्याज का कलर ट्रांसपेरेंट सा नज़र आने लगे, जब तक इसको अच्छे से भून लेना है। तो ये sangri ki sabji है ना, जो बहुत ही टेस्टी बनती है। बाजरे की रोटी, मक्के की रोटी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है गाइस। तो सर्दियों का मौसम चल रहा है तो क्यों ना sangri ki sabji बनाई जाए और खाई जाए। तो इसमें मैंने प्याज हैं ट्रांसपेरेंट जो हो होने लगे जब तक इनको अच्छे से भून लेना है। तो प्याज मैंने मोटे मोटे स्लाइस में ही कट करके डाला है, ज़्यादा बारीक में नहीं डाला है। तो यदि आप ज़्यादा बारीक में कट करके डालना चाहते हो तो ज़्यादा बारीक करके डाल दीजिए। और अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें लहसुन और अदरक को कूट के इसमें मैंने डाला है फ्रेश वाला। आप चाहो तो इसमें पेस्ट भी डाल सकते हो, तो मैंने फ्रेश कूट के डाला है, उससे ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है।
तो गाय जो sangri ki sabji होती है ना, वो हरी होती है और हरी सब्ज़ी हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छी होती है, आँखों के लिए, बालों के लिए और खून में बढ़ाने के काम भी बहुत ज़्यादा मतलब हेल्प करती है। तो आप हरी सब्ज़ी इस टाइम भर भर के आती है सर्दियों के मौसम में तो क्यों ना बनाई जाए। अब हम क्या करेंगे, इसी स्टेज पे मैं डाल दूँगी इसमें सूखे बेसिक से मसाले। तो एक चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है और दम दो चम्मच के लगभग मैंने लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया है और दो चम्मच के लगभग ही धनिया पाउडर डाल देना है और इनको मिला देना है। जो बेसिक से मसाले डालते हैं ना, वो ही मैंने डाला है और कुछ इसमें नहीं डाला है। और अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। टमाटर में भी मैं करीबन दो डाल दे रही हूँ। इस तरह से मोटे मोटे स्लाइस में कट करके मैंने डाल दिए हैं। अब इनको अच्छे से मिला लेंगे और मसाले इसमें अच्छे से मिल जाने चाहिए और इनको अच्छे से भून लेना है ताकि इसका मसाला अच्छे से भून जाना चाहिए। अब मैं क्या करूँगी, जो जिस ओखली में मैंने लहसुन और अदरक कट जैसे कूट, कूटे थे ना तो उसी में लग जाता है, अदरक लहसुन का रस रह जाता है और हमारी ओखली इस तरह से पूरी हो जाती है ख़राब सी उसके अंदर लग के। तो क्या करना है, इसको अच्छे से पूरा मसाला है वेस्ट ना जाना चाहिए तो उसका टेस्ट है जो उसमें रहता है तो इसलिए उसमें ही पानी डाल के ओखली में और मैंने इसमें डाल दिया है खलपट्टे में पानी डाल के। तो हल्का सा पानी इसमें डालना है तो हल्का सा पानी डालेंगे तो इससे क्या होगा कि जो टमाटर है ना, जो टमाटर है वो अच्छे से गल जाएँगे। तो ये देखिए गाइस, हमारे टमाटर अच्छे से गल चुके हैं और मसाले भी अच्छे से पक चुके हैं। तो मसाले अच्छे से पकेंगे जब भी हमारी सब्ज़ी टेस्टी बनेगी। तो अब क्या करना है, ये सांगरी है पूरी आपको डाल देना है इस स्टेज पे। तो देखिए गाइस, इतनी sangri ki sabji मैंने बनाई थी और ये sangri ki sabji है ना, दिखने में क्वांटिटी में ज़्यादा नज़र आ रही है, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी लगती है। थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहिए। जो हम इसको खाते हैं ना, जैसे राइस के साथ भी इसको खा सकते हैं और बाजरे की रोटी, मक्के की रोटी के साथ बहुत ही अच्छी ये लगती है। तो ज़्यादा क्वांटिटी में बनाए क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही अच्छी लगती है। अब ये मैंने पूरी सांगरी इसमें डाल दी है। जो मसाले हमने अच्छे से पक गए थे ना, जो मसाले, वो उसमें अच्छे से आपको मिला लेना है। अब मैंने इसी स्टेज पे नमक डाला है ताकि जो सांगरी है ना, इसमें घुल मिल जाए, गल जाए अच्छे से। तो इसलिए इसमें इस स्टेज पे आपको नमक डालना है, पहले नहीं डालना है। ऊपर से जब नमक डालते हैं ना तो उससे sangri ki sabji है ना, जो अपना मॉइस्चर है वो छोड़ती है, पानी छोड़ती है, तो इसलिए ऊपर से ही आपको नमक डालना है। तो अच्छे से इसको मिला लेना है ताकि इसमें से पूरे मसाले है ना सांगरी पे लिपट जाए, कोट हो जाए। तो इसलिए मैंने अच्छे से इसको मिला देना है। तो आपको भी इसी तरीके से बनाना है। हमारे राजस्थान में तो इसी तरीके से बनाई जाती है ये सब्ज़ी। और अब मैं क्या करूँगी, मैं इसमें हल्का सा पानी डालूँगी, ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है क्योंकि सांगरी में ऑलरेडी पानी होता है, ये पानी रिलीज करती है, खुद ही रिलीज करती है। यदि आपको बिल्कुल सूखी सब्ज़ी खानी है, यदि पानी नहीं डालना है तो बिना पानी के भी बना सकते हो। यदि आपको थोड़ी सी पानी वाली खानी है तो हल्का सा पानी डाल दीजिए, क्योंकि सांगरी है ऑलरेडी खुद ही पानी रिलीज करती है, इसमें पानी होता है सांगरी में, तो इसलिए इसमें पानी नहीं डालना है।
ये मैंने हल्का सा डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है। और अब इसको अच्छे से मिला लिया है और अब मैं क्या करूँगी, इसको ढक के पका लूँगी। 10 से 15 मिनट के लिए स्लो टू मीडियम गैस पे इसको पका लेना है और 10 से 15 मिनट के बाद में ही इसको चेक करना है कि हमारी सब्ज़ी किस तरह से बन के रेडी हो गई है। तो ये 10 से 15 मिनट हो गए हैं और उसके बाद में मैं इसको हटा रही हूँ। तो देखिए गाइस, हमारी सब्ज़ी है ना थोड़ी कम क्वांटिटी में नज़र आ रही होगी क्योंकि इसका पानी है रिलीज हो गया है और ये सब्ज़ी जितनी क्वांटिटी हमने डाली थी ना दिख रही थी उतनी क्वांटिटी में नहीं नज़र आ रही है क्योंकि थोड़ी कम हो जाती है, गल जाती है, बैठ जाती है सब्ज़ी। अब इसमें थोड़ा सा मैंने गरम मसाला डाला है, आप चाहो तो डालिए, यदि आपको ना पसंद हो गरम मसाला तो ऐसे भी बिना गरम मसाले की भी ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। अब गरम मसाला डाल के दोबारा से मैंने इसको ढक के पाँच मिनट के लिए पका लिया है ताकि मसाले का टेस्ट पूरी सब्ज़ी में चला जाए। तो ये हमारी सब्ज़ी है जो बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। आप चाहो तो इसमें धनिया पत्ती भी इसमें ऐड कर सकते हो, लेकिन इसमें कोई धनिया पत्ती ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बिना धनिया पत्ती के भी ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये हमारी sangri ki sabji बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। अब मैं सर्व करने वाली हूँ। इस तरह की कढ़ाई में सर्व करूँगी, छोटी सी मिनी कढ़ाई में मैं सर्व कर रही हूँ। तो देखिए गाइस, हमारे राजस्थान की फेमस sangri ki sabji बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। आपको मेरी सब्जी बनाने का तरीका थोड़ा भी पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि मैं इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो डालती हूँ। यदि आप फेसबुक पे देख रहे हो तो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा और यूट्यूब पे देख रहे हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इसी तरह के आपको अच्छे अच्छे वीडियो आपको रेसिपी के मिलते रहेंगे। तो मैंने ये sangri sabji आप बनाने का तरीका आपको कैसा लगा आपको मैंने बताया है। थोड़ा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी होती है और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। तो ये हमारी sangri ki sabji बन के रेडी हो गई है। इसको आप बाजरे की रोटी, मक्के की रोटी या राइस किसी के भी साथ खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगती है और इसको बनाने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और बहुत ही अच्छी आपको लगेगी और हर बार ये सब्ज़ी बनाना आप पसंद करोगे। तो आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलता है नेक्स्ट।